आप अपना थोड़ा अपना फैमिली से सबको मिलाइए और अपने घर को दिखाइए।
ये रहा भैया देखिए ये झोपड़ी जिसमें मैं हमेशा से video बनाया करता हूँ।
फ़र्स्ट पेमेंट जो आपका आया था वो कितना आया था? टोटल अर्निंग आज तक आपने youtube में कितना किया अभी तक?
तो भैया हमने youtube से जो अभी तक पूरा इनकम किया है वो लगभग लगभग
हाय एवरीवन, आप सबका फिर से एक नए video पे स्वागत है। सो, दोस्तों आज का भी ये video एक इंटरव्यू सेशन है। यहाँ पर मैंने एक ऐसे गेस्ट को बुलाया है जिनके पास दोस्तों ज्यादा कुछ रिसोर्सेस नहीं है। उनका घर की अगर बात करें तो एक कच्चा सा मकान है जहां पर वो फैमिली के साथ रहते हैं और उनका दो youtubechannel है। अगर एक मेन चैनल की बात करें तो उन पर हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स है और ज़्यादा कुछ भी नहीं है, एक छोटा सा सिर्फ स्मार्टफोन है, उसी से वो वीडियोस वगैरह बनाते हैं, ब्लॉगिंग करते हैं और एक लाख सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए हैं, ज़्यादा कुछ सुविधा ना होते हुए भी। यहाँ तक कि इंटरनेट भी वहाँ पर इतना स्लो रहता है कि मत ही बोलो। तो आज की इस video पे उस गेस्ट को चलिए आप लोग इंट्रोड्यूस करवाते हैं। हेलो मुकेश साहनी जी, welcome है हमारे चैनल पर आपका।
नमस्ते भैया, सबसे पहले आपको नमस्ते और सभी दोस्तों का हमारा प्यार भरा नमस्कार।
<laughs>
और भैया बात की जाए हमारे बारे में इंट्रोडक्शन की, तो मेरा नाम है मुकेश साहनी और मैं हम यूपी के सिद्धार्थनगर ज़िले में मसीना खास नामक गांव में रहते हैं।
हम्म।
और बात की जाए पढ़ाई की, तो हमने क्लास ट्वेल्थ तक पढ़ाई किया है। उसके बाद भैया आर्थिक स्थिति हमारी उतनी सही नहीं थी, तो हमने मजबूरन पढ़ाई छोड़ दिया था, क्योंकि लॉकडाउन में पिताजी जो थे ना मुंबई से घर आ गए थे, तो पैसा कमाने का कोई जरिया ही नहीं बचा था और खर्च होने के रास्ते कई सारे बन गए, तो, तो मजबूरन पढ़ाई छोड़ दिया था।
तो पापा आपके क्या करते हैं मुकेश जी?
पापा पहले तो मुंबई में रहते थे, भंगार ढोते थे, जो मतलब सिर के ऊपर ऐसे भंगार ढोते हैं ना पीठ के ऊपर रख के। तो उसके बाद अभी तो घर आ गए हैं, तो गांव में आ, काम करते हैं। गांव में मतलब काम उतना चलता नहीं है, लेकिन गांव में ही काम करते हैं।
आपका जैसे ये घर में कौन कौन है? मम्मी है, पापा है और?
मम्मी पापा भाई बहन सब हैं, मतलब दो दो बहन और तीन भाई और मम्मी पापा।
हम्म, तो आपका जैसे आइडिया youtube पे आने का जैसे कैसे आ गया?
पहले भैया हम दो दोस्त लोग video बनाते थे एक चैनल पर, जो कि मतलब लगभग दो ढाई साल पहले खोले थे। तो उस पर हम कुछ महीना video बनाए, लगभग दस महीना। तो वो चैनल कुछ इश्यूज की वजह से हमारे हाथ से चला गया। तो फिर हम दूसरा चैनल खोले जो कि ये gareebmsgaming से है, मतलब पहले तो नाम इसका दूसरा कुछ था एम एस गेमिंग। तो यही इसी कारण भैया हम इस पर video बनाने लगे और वो बहुत बुरा लगा था जब वो चैनल चला गया था। मतलब भैया दस महीने में पाँच हज़ार सब्सक्राइबर्स गेन किए थे, उसके बाद जब चला गया तो बहुत बुरा लगा। उसके बाद इस पर लगभग हमने अभी एक एक साल हो चुके हैं भैया, तो अभी एक साल से मैं कंटिन्यू इस पर जारी रख रहा हूँ अपना जो कुछ भी ब्लॉगिंग है। उसके बाद बस इसी पर कर रहा हूँ और लोगों का बहुत सारा प्यार और सपोर्ट मिल रहा है भैया।
तो पहले जैसे आपका चैनल मैंने चेक किया तो देखा आप जो है पहले गेमिंग वीडियोस ही बनाते थे, फिर धीरे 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 आपने फिर ये मतलब ट्रैक कैसे चेंज हो गया कि ब्लॉगिंग करते हैं ऐसा कुछ?
भैया पहले ऐसा सीन था ना कि आ, मैं गेमिंग रिलेटेड ब्लॉग जो video बनाता था गेमिंग से रिलेटेड ना, तो उस पर खुद कुछ खास ही रिस्पांस नहीं मिल रहा था। मतलब एक हज़ार बहुत मुश्किल से दो हज़ार चले जा रहे थे व्यूज, लेकिन कुछ अच्छा खासा रिस्पांस नहीं मिल रहा था। लेकिन हमारा चैनल का मोनेटाइजेशन के लिए जितना भी क्राइटेरिया की जरूरत होती है, एक दिन कंप्लीट होगा लगभग शायद आठ महीने बाद तो हमने भैया एक मोनेटाइजेशन वाला अपना video डाल दिया youtube पर और वो video हमारा वायरल हो गया, लाखों लाखों में व्यूज़ आ गए मतलब दो ढाई लाख, तीन लाख के आसपास व्यूज़ आ गए। उसके बाद मैं फिर से गेमिंग से रिलेटेड video videos upload करने लगा। मेरे को लगा कि गेमिंग से रिलेटेड हमारा कंटेंट है, चैनल है तो मैं गेमिंग से डालूं, नहीं तो चैनल कुछ गड़बड़ हो जाएगा, फिर हमारा चैनल डाउन हो गया। फिर उसके बाद भैया हमारा एक दिन गूगल एडसेंस पिन आया और उसका video मैंने डाला और वो भी भैया लाखों में व्यूज़ चला गया। उसके बाद मेरे को पता चल गया कि अब मुझे ब्लॉगिंग ही करना भैया।
हम्म, मतलब आपका स्टोरी और मेरा स्टोरी लगभग मैच कर रहा है। मैं भी पहले youtube रिलेटेड दोस्तों वीडियोस नहीं बनाता था, आप लोगों को पता ही होगा। मैं भी पहले एंड्रॉयड फ़ोन का रिव्यू वगैरह किया करता था। फिर जब मेरा भी चैनल मोनेटाइज हुआ था ना, तो मैंने एक video डाल दिया था कि मेरा चैनल मोनेटाइज हो गया खुशी से। अब वो video मेरा इतना अच्छा परफॉर्म कर गया, इतना अच्छा व्यूज़ आ गया। फिर मैंने क्या किया कि फिर से मैं जैसे वीडियोस बनाता था वैसा ही बनाने लगा, सेम मतलब मुकेश जी का जैसा ही मेरा भी स्टोरी है। उसके बाद मेरा भी गूगल का पिन वगैरह आया, फर्स्ट पेमेंट आया, तो मैं वो सब का जब video बनाया तो वो सब video भी वायरल होने लगा। तब मेरा धीरे धीरे मैंने भी ट्रैक चेंज करके youtube रिलेटेड video बनाना शुरू किया। और मुकेश जी के साथ भी देखिए सेम ही चीज़ हुआ है। ये पहले गेमिंग वीडियोस बनाते थे, गेमिंग video बनाते बनाते क्या हुआ कि इनका एक मतलब कि पेमेंट आने लगा, या फिर youtube से रिलेटेड जैसे मोनेटाइज हो गया, गूगल का पिन आ गया, तो वो सबसे रिलेटेड जब ये video बनाए तो वो सब वायरल हो गया। तो वायरल हो गया तो इन्होंने क्या किया कि धीरे धीरे फिर से वो व्लॉगिंग वाला ट्रैक पकड़ लिए। मतलब वो समझ गए कि अब हमारे चैनल पर ऑडियंस उस प्रकार का आ गया है, वैसे ही वीडियोस देखना लोग पसंद कर रहे हैं, तो वो धीरे धीरे अपने ट्रैक को चेंज कर लिए। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत दिमाग तो youtube पर लगाना ही पड़ता है, जो कि बखूबी मुकेश जी ने भी ये काम करके दिखाया है। अगर वो आज तक गेमिंग ही video बनाते रहते तो शायद से ऐसा फेम नहीं मिल पाता। अभी लोग इनको पहचान रहे हैं, इनका एक अलग फेस वैल्यू है, लोग इन्हें जान रहे हैं। ऑलरेडी मेरे चैनल पर इनसे रिलेटेड एक video मेरे चैनल पर पड़ा हुआ है, आप लोगों ने देख भी लिया होगा। मैंने बताया था कि कैसे इन्होंने आईफोन को मतलब छू करके एक video बनाया था, तो मैंने उससे एक रिएक्शन वाला video बनाया था, ठीक है। आप मुकेश जी, आपसे मैं पूछना चाहूंगा कि youtube जो है आपने स्टार्ट कब किया था, कौन सा साल में स्टार्ट किया था youtube?
लगभग भैया ढाई साल पहले मतलब हो गया, लगभग 2020 शायद 2020 में शुरू किया था हमने।
हम्म।
लगभग लगभग मेरे को ढाई साल हो गए भैया youtube पर आए हुए, तो 2020 में लगभग।
तो अभी आप youtube से जैसे पैसा वगैरह कमा रहे हैं, तो अभी पापा भी काम करते ही हैं कि पापा अभी छोड़ दिए काम वगैरह?
नहीं, पिताजी तो काम करते ही हैं। अभी youtube का जो पैसा है ना भैया, अभी मेन प्लान है भैया कि एक फ़ोन ले लें, क्योंकि फ़ोन से ही सब कुछ होगा। आपको पता है भैया, मैंने पहले ही बताया अपनी लोगों को, दोस्त लोगों को, मतलब जो हमारी youtube फैमिली उनको, कि हमारा तीन जीबी रैम का फ़ोन है और बत्तीस जीबी स्टोरेज है, जिसकी वजह से फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हैंग करता है।
हम्म।
तो अभी मेरा प्लान है भैया कि फ़ोन ले लें, उसके बाद घर वालों का तो ज़िंदगी भर सपोर्ट करते रहेंगे, ऐसा प्लान है।
तो मुकेश जी आपसे एक चीज़ मैं करवाऊंगा अभी, आप अपना फ़ोन जो है ना, कैमरा वाला फ़ोन, वो फ़ोन अपने हाथ पे आप उठा लीजिए, जैसे आप व्लॉगिंग करते हैं ना वैसे ही आप अपना थोड़ा अपना फैमिली से सबको मिलाइए और अपने घर को दिखाइए, लोग मोटिवेट होंगे इस चीज़ से।
जी। जी भैया।
जी।
तो ये है भैया हमारा वो सेटअप। हम अपना यहाँ पर ट्राइपॉड इस पर लटका देते हैं, जिससे जिस वजह से मैं अपना video आसानी से रिकॉर्ड कर सकता हूँ। और हमारे पास रिंग लाइट वगैरह नहीं है, ये एक बल्ब है, तो यहीं पर मैं अपना video वगैरह रिकॉर्ड किया करता हूँ हमेशा, यही है। और ये झोपड़ी में मैं लगभग तीन चार साल से मतलब video बना रहा हूँ। पहले मैं टिकटॉक पर भी video बनाया करता था। ये रहा भैया देखिए ये झोपड़ी जिसमें मैं हमेशा से video बनाया करता हूँ। और ये बगल में जो घर है यहाँ पर देख सकते हो भैया, ये हमारा मेन घर है, जिसमें मतलब घर के सभी सदस्य रहते हैं। ये वाला घर देखिए, ये वाला घर है भैया, यही वाला घर हमारा है। और ये है भैया हमारी मम्मी जी, कुछ बोलो, नमस्ते कर दो। मम्मी जी हमारी भैया मतलब हिंदी नहीं जानती हैं, गांव में ही रहती हैं, तो गांव भाषा देहाती भाषा ही जानती हैं। और पिताजी तो अभी काम पर गए हैं ना, पिताजी काम पर गए हैं, तो अभी पिताजी को भैया मैं कहाँ से दिखा दूँ, मतलब पिताजी काम पर गए हैं भैया।
हाँ कामे गए हैं।
और ये रही हमारी मम्मी जी जो कि मतलब देहात में ही रहती हैं, मतलब गांव में ही रहती हैं और कहीं पर भी बाहर वाहर नहीं गई हैं और पढ़ाई लिखाई भी नहीं की है। मतलब
हमारे पढ़ाई बच्चा।
देखो गांव की भाषा में भैया बोल रही हैं तो हो सकता है नहीं समझ में आएगा आपको। तो ये रही हमारी मम्मी जी और यही थी।
तो दोस्तों अभी आप लोगों ने मुकेश जी का घर देख लिया, इनसे फैमिली से भी मिल लिया। आप लोगों को क्या लगा देख करके, कैसा इनका घर है? मकान देखें आप, कितना कच्चा वाला मकान है, उतना कुछ रिसोर्सेज भी नहीं है, इंटरनेट का भी वहाँ पर प्रॉब्लम चलता है क्योंकि गांव पड़ता है। लेकिन फिर भी इन्होंने youtube से जो है ये देखिए ये मुकाम हासिल करके बैठे हुए हैं। आज एक लाख subscriber मेन चैनल पर हो गया है, सेकंड वाला चैनल भी अच्छा खासा चल रहा है। अब थोड़ा सा जब चैनल चल ही रहा है तो आप लोग का बहुत सारा डाउट रहता है कि अर्निंग कितना होता है youtube पे, ये जानने का आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिलचस्पी रहता है और मुझे पता है आप लोगों को इसमें भी दिलचस्पी होगा। तो मुकेश जी आपसे मैं एक क्वेश्चन करूंगा कि फर्स्ट पेमेंट जो आपका आया था वो कितना आया था?
आ, भैया हमारा दस हज़ार आया था फर्स्ट पेमेंट, एकदम हंड्रेड परसेंट हम करेक्ट बता रहे हैं, दस से ग्यारह नहीं हुआ था।
और ये कौन सा साल में आया था?
आ, दिसंबर में पिछले साल,
पिछले साल। तो आपको youtube स्टार्ट किए करने के बाद कितना टाइम लग गया फर्स्ट पेमेंट आने में?
लगभग ग्यारह महीने के आसपास। हाँ, जनवरी में हमने स्टार्ट किया था तो दिसंबर में आया, यानी कि लगभग एक साल कह सकते हैं हम।
एक साल लगभग लगा ना।
हाँ हाँ।
तो दोस्तों ये चीज़ मैंने इसलिए इनसे ये सवाल किया, आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, देखिए youtube पे तुरंत से पैसा नहीं मिलता है, आपको मेहनत करना पड़ता है।
हम्म।
आप रेगुलर वीडियोस वगैरह अपलोड करते रहोगे, लोग आपको पसंद करना शुरू करेंगे, व्यूज़ आना शुरू होगा, तब धीरे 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 प्रोसेस चलता है, उस हिसाब से आपको पैसा मिलता है। कोई कोई को ऐसा लगता है कि मेन फोकस आप सबका सिर्फ इसमें रहता है कि चार हज़ार घंटा कंप्लीट कर लेना है, एक हज़ार subscriber कंप्लीट करना है, youtube से पैसा आना शुरू हो जाएगा। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। आपका चैनल मोनेटाइज हो जाने से पैसा नहीं मिलता, पैसा आपके व्यूज पे मिलता है। आपको जितना ज़्यादा व्यूज आएगा उतना ज़्यादा पैसा बनेगा, है ना मुकेश जी?
हाँ भैया। और और भैया मैं आपको भैया देखिए, हम जब youtube पर स्टार्ट किए थे शुरुआत से अगर बताएं तो लगभग दो साल हमें लगे हैं इस चैनल को।
हाँ, तो अगर
अगर दोनों चैनल हम जोड़े पहले वाला भी ना, तो लगभग दो साल लगे हैं मतलब हमारा फर्स्ट पेमेंट आने में। ऐसा
तो दो साल लगे हैं इनको फर्स्ट पेमेंट आने में, सुन लिया आप लोगों ने, ठीक है।
हाँ।
तो इससे आप लोग मोटिवेट हो जाओ, काम कर रहे हो तो काम करते रहो रेगुलर, हार मत मानना। कब आपका किस्मत बदलेगा इसका गारंटी कोई नहीं दे सकता, कोई जानता भी नहीं, ठीक है। कब video वगैरह वायरल हो जाता है, क्या हो जाता है। अब मुकेश जी एक सवाल आपसे ये रहेगा कि टोटल अर्निंग आज तक आपने youtube में कितना किया अभी तक?
टोटल अर्निंग भैया तो वो तो लाइफ टाइम में जाके देखना पड़ेगा, वो तो तभी पता चलेगा, अभी कैसे बता दें ऐसे ही।
तो ये अगर हम मतलब दिखा सकते हैं या फिर नहीं दिखा सकते हैं, वो आपसे मैं पूछना चाहूंगा पहले।
आप दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अगर कोई दिक्कत ना हो तो।
सुनिए, एक काम कीजिए, आप क्लियर मत बताइए, आप अप्रोक्स बता सकते हैं, मतलब लगभग में कितना हुआ होगा।
हाँ तो भैया हमने youtube से जो अभी तक पूरा इनकम किया है वो लगभग लगभग मैं, मैं बताऊं तो अभी मैं देख के बताऊं तो करेक्ट हो जाएगा, लेकिन अभी मैं जिस फोन से बात कर रहा हूं उसमें तो देख नहीं सकता, थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। तो अभी लगभग लगभग की बात करें तो एक लाख मतलब <laughs> एक लाख अभी, लेकिन अगर जो हमें पेमेंट नहीं मिला अगर उसको जोड़ेंगे तब, लेकिन हमें जो मिल चुका है अगर उसको जोड़े जितना हमें सेकंड पेमेंट मिला उसके बाद भैया लगभग सत्तर अस्सी हज़ार लगभग।
तो चलिए, बहुत अच्छा खासा youtube पे अर्निंग है और मुकेश जी अभी जस्ट कमाना शुरू किए हैं। इनका धीरे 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 परिवर्तन आता रहेगा। पैसा जैसे जैसे आता है इंसान धीरे धीरे अपने लाइफस्टाइल को भी चेंज करता है, अपना रहन सहन भी चेंज होता रहता है, वो समय के साथ अपने आप चेंज हो जाता है। अब दोस्तों मुकेश जी आपका ये, ये फ्यूचर प्लानिंग क्या है, मतलब आपको क्या क्या लेना है? जैसे लोग जब पैसा कमाना शुरू करते हैं तो बहुत कुछ लेने का सपना रहता है, आपका क्या क्या सपना है?
हाँ। अभी तो भैया देखिए हम शुरुआत से ही जब मतलब गाड़ी वाड़ी चलाना नहीं जानते हैं मतलब अभी ना, तो बाइक वाइक चलाना नहीं जानते और घर में बाइक वाइक भी नहीं है।
हाँ,
तो और जो हमारा साइकिल है ना भैया वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गया, कहीं आने जाने में भी दिक्कत होता है। अभी उतना पैसा भी नहीं है कि बाइक वगैरह ले सकें। तो अभी भैया अभी प्लान है कि दो चार दिन में एक साइकिल लेने का, अभी तो कोई उससे ज़्यादा प्लान नहीं है कि बाइक वगैरह लेने का, बाद में ज़रूर सोचेंगे अगर सपोर्ट रहेगा लोगों का तो। तो साइ हाँ भैया मोबाइल लेना है तो ज़रूरी है।
और आपको एक मोबाइल भी अभी लेना है ना? तो अब आप एक चीज़ बता दो, लास्ट क्वेश्चन यही है कि लोग जानना चाहते हैं कि आपका चैनल मतलब ग्रो क्यों हो गया, आपका, आपको क्या लगता है, मतलब आपका क्या क्वालिटी था या फिर क्या कारण था कि आपका चैनल ग्रो हुआ, लोग आपको देखना पसंद करते हैं?
हम्म। मैं भैया सच बता रहा हूँ, पहले तो मैं दो दो जन एक चैनल पर video बनाते थे तो कुछ नहीं हुआ, मेरे से कुछ नहीं हो सकता किसी भाई का हो जाए दो जन बनाए, लेकिन मेरे हिसाब से अगर मेहनत करना चाहिए तो अकेले खुद के दम पे ही करना चाहिए, जो कुछ भी करना चाहिए। और मैंने लोगों को वो दिखाया जो उनको पसंद था, ना कि मेरे को जो पसंद था मैंने वही दिखाया, जो लोगों ने पसंद किया मैंने उनको वही दिखाया। और डेली के डेली मैंने भैया अपलोड किया video. और सच बता रहा हूँ भैया, मैंने एक दिन देखा तीन सौ सिक्सटी फाइव मतलब तीन सौ पैंसठ दिन जब हमारे चैनल पर कंप्लीट हो गए, मतलब एक साल हो गए ना भैया, तो तो मैंने देखा कि हमारे मतलब चैनल पर तीन सौ पैंसठ वीडियोज अपलोड है। मतलब मेरे को इतनी ज़्यादा खुशी है ना भैया कि एक साल में मैंने जितना दिन होता है उतना वीडियोज upload किया। तो कहीं ना कहीं मेरे को लगता है भैया कि डेली के डेली वीडियोज upload करना ये मतलब हर एक youtuber की जो फेमस होते हैं ना या फिर सक्सेस होते हैं ना, उनकी सबसे बड़ा यही जरिया है भैया, मेरे को ऐसा लगता है सच।
एकदम आपने परफेक्ट बात बोला है। मैं भी हमेशा अपने video में आप लोगों को बताता हूँ, जितना ज़्यादा आप कंटेंट upload करोगे, जितना ज़्यादा मेहनत करोगे, आपको फल भी उस हिसाब से ही मिलेगा। और मुकेश जी का क्वालिटी यही है कि इन्होंने जो है रियलिटी दिखाया है, जो सच्चाई है वो दिखाया, जो इनके पास है, जो घर है, जो फैमिली है, ये क्या करते हैं नहीं करते हैं, डेली अपना लाइफस्टाइल जो भी है वो वो दिखाते हैं, कुछ भी शो ऑफ नहीं करते हैं, जो है वही दिखाते हैं। और जैसे कि आगे का फ्यूचर इनका आप लोगों ने सुना, फ्यूचर प्लानिंग क्या है कि इनको एक साइकिल लेना है। देखिए अभी बड़ा बहुत कुछ सपना नहीं रखे हैं, एक साइकिल पहले लेना है जिससे ये मार्केट जा सके, आ सके, कुछ अपना काम कर सके, डेली का दिनचर्या। और साथ ही इनको अभी एक फ़ोन भी लेना है क्योंकि ब्लॉगिंग में क्वालिटी वगैरह थोड़ा बढ़ाना होगा, क्योंकि इनका फ़ोन पुराना हो गया है तो हैंग वगैरह कर रहा है। तो मुकेश जी से बात करके आज की इस video में इतना ज़्यादा अच्छा लगा, लोग काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होंगे।
चार साल का हो गया भैया।
बाकी मुकेश जी आपको बोलिए, कुछ बोलना है तो बोल सकते हैं।
भैया मैं क्या बोलूँ, मेरे पास कोई वर्ड नहीं, मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि हमारे भी ऐसे दिन आएँगे। मतलब भैया मैं आपको काफ़ी टाइम से मतलब देख रहा था, बस इतनी क्षमता थी कि मैं आपकी वीडियो को देख सकूँ, ना कि मैं मतलब कभी मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि आप हम आपके वीडियो में कमेंट भी करेंगे तो आप उनका रिप्लाई भी देंगे, बल्कि आपने हमारे वीडियो में ही कमेंट कर दिया, ऊपर से आपने हमारे लिए मतलब वीडियो बना के अपने चैनल पर डाल दिया। तो मेरे लिए बहुत बड़ी बात है भैया कि मतलब एक जो देहात में लड़का रहता है जिसको आसपास पड़ोसी सब लोग पागल कहते थे, आज वही लड़का को इतने बड़े भैया ने मतलब फोन लगाया, बात किया, इतनी सारी बातें हुई। मैंने सपने में भी नहीं सोचा था दोस्तों भैया कि हमारे भी ऐसे दिन आ सकते हैं। और सच में भैया मैं आज इतना ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मतलब मैं शब्द में बता नहीं सकता भैया कि मैं कितना खुश हूँ। और बहुत बहुत धन्यवाद भैया, आपके चरण कहाँ मैं स्पर्श करना चाहता हूँ सच में भैया, थैंक यू सो मच भैया, दिल से थैंक यू.
चलिए ठीक है, बेस्ट ऑफ लक, इसी तरह काम करते रहिए और आगे बढ़िए। बाकी पब्लिक सपोर्ट आपको जरूर करेगी क्योंकि आपका कंटेंट अच्छा रहता है।
Thank you.
बाकी दोस्तों आज का ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही मुकेश जी का भी चैनल मैंने मेंशन कर दिया, जाकर के चेकआउट कर सकते हैं। एंड चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।